हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर फोर का जो है सेकंड भाग, जिसमें हम विहार, चैत्य और स्तूप इनके ऊपर चर्चा करेंगे। जो चौथा पार्ट है विचारक विश्वास और इमारतें, उनका से ये लिया गया है। तो सबसे पहले बौद्ध स्थापत्य की बात करते हैं। तो बौद्धों ने जो बौद्ध धर्म में जो इमारतें बनाई गई वो तीन प्रकार की थी। एक थे विहार, जहाँ पर जो है भिक्षु लोग जो है रहा करते थे। दूसरे चैत्य जो उनके पूजा स्थल थे, और तीसरे हैं स्तूप जो कि इनके बौद्ध धर्म से के पवित्र स्थान माने जाते हैं, जहाँ पर बुद्ध से जुड़ी हुई चीज़ें रखी जाती थी। तो सबसे पहले विहार की बात करते हैं। तो विहार का मतलब जो है, अगर शाब्दिक अर्थ देखा जाए तो ये विचरण से होता है। तो यहाँ पर चित्रों में कुछ विहारों के अवशेष दिखाए गए हैं। तो बौद्ध भिक्षुओं के जो ठहरने का स्थान हुआ करता था, क्योंकि बौद्ध भिक्षु जो है धर्म प्रचार के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर आते जाते रहते थे, घूमते रहते थे। तो इन विहारों में जो है वो ठहरा करते थे और यहीं पर रहकर अध्ययन, अध्यापन और लेखन का कार्य करते थे। और इनको जो है बौद्ध मठ भी कहा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर धार्मिक कार्य जो है संपादित होते थे। तो चीनी यात्री श्वेनसांग या जिसे हिनसांग भी कहते हैं, ने नालंदा विश्वविद्यालय में उस समय बताया कि लगभग दस हज़ार जो छात्र जो हैं रहकर अध्ययन कर रहे थे। और उस समय जो है हिनसांग के समय में जो हर्षवर्धन का भारत में राज्य था और एक बड़ा सम्राट था, तो उसने नालंदा में ताम्र विहार नाम से छात्रावास का निर्माण कराया था। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ताम्र विहार का नाम याद रखना जरूरी है कि इसको निर्माण जो है सम्राट हर्षवर्धन ने करवाया था और हिनसांग ने इसका वर्णन किया है। तो अत्यधिक विहार होने के कारण ही बिहार राज्य, वर्तमान में जो बिहार राज्य है उसका नाम विहारों से ही पड़ा है, जो कि बिहार का अपभ्रंश है। तो कुछ प्रमुख बौद्ध विहारों का यहाँ जिक्र करते हैं। तो सबसे जो महत्वपूर्ण जो है वो है कार्ले का जो baudh vihar, जो महाराष्ट्र में है। तो ये एक गुफा परिसर है, यानी कि गुफा को काटकर, पत्थरों को काटकर जो है इसका निर्माण किया गया है। और ये जो है पुणे से 60 किलोमीटर की दूरी पर लोनावाला के पास एक चट्टानी पहाड़ी में जो है रॉक कट गुफाएं हैं। तो रॉक कट का मतलब पहाड़ों को काट के बनाया गया। इसमें जो है सो इस समूह में 16 गुफाएं हैं और सबसे बड़े जो है ये गुफा विहार है। तो ये एक पूरा जो है 18 खंभों पे टिका हुआ है, एक बड़ी विशाल इमारत है। तो इस एक और दूसरा है कन्हेरी की गुफाएं। ये गुफाएं जो जैसा कि चित्र में दिखाई गई हैं, ये बाहर से और अंदर से इनको दिखाया गया है। तो कन्हेरी गुफाएं मुंबई के पश्चिमी भाग में बोरीवली के उत्तर में स्थित है।
और ये उस समय का सबसे बड़ा शैक्षिक केंद्र था। तो ये सबसे बड़ा शैक्षिक केंद्र उस समय हुआ करता था, ये भी महाराष्ट्र में है। और भाजा गुफाएं जो हैं ये तीसरी जो है मेन गुफाएं थी। तो ये भाजा गुफाएं जो हैं ये इस यहाँ पर 22 रॉक कट गुफाएं हैं, यानी कि पहाड़ काट के जो बनाई गई हैं। और ये जो है लोनावाला के पास पुणे ज़िले में स्थित है और दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की हैं। और यहाँ पे 14 बौद्ध स्तूप भी मिले हैं। तो स्तूप जो हैं ये चैत्यों के अंदर स्थापित किए जाते थे, जहाँ पर जो है ये पूजा किया करते थे। और जो है पांडव लेनी गुफाएं हैं, ये पांडवों के नाम से जुड़ी हैं, लेकिन ये हैं बौद्धों बौद्ध गुफाएं, जिन्हें त्रश्मी बौद्ध गुफाएं भी कहा जाता है। तो ये जो हैं नासिक ज़िले में महाराष्ट्र में ही मिली हैं। और ये जो है पहली शताब्दी ईसा पूर्व से तीसरी शताब्दी के तक के समय की हैं। और ये जो है 400 वर्ष में ये तैयार हुई हैं। तो विराट नगर जो कि जयपुर ज़िले के अंदर राजस्थान में स्थित है और अलवर के समीप पड़ता है, जो कि राजस्थान का ही एक अन्य प्रमुख ज़िला है, इसके अंदर विराट नगर के अंदर भी काफ़ी सारे विहार मिले हैं। तो इसमें जो है आप कह सकते हैं कि चीनी यात्री जो हेनसांग था उसने अपनी जीवनी सी यू की, इसकी जीवनी थी सी यू की ने विराट नगर में आठ विहार का जो है उसने वर्णन किया है कि उस समय जब वो यहाँ यात्रा पे आया तो आठ विहार थे यहाँ पे। तो 634 ईस्वी पूर्व ईस्वी में 634 ईस्वी में उसने यहाँ का दौरा किया था। जो ये जो है उन विहारों के कुछ अवशेष बाकी हैं। ये जो पीछे बड़ी सी चट्टान दिखाई दे रही है इन्हीं विहार के पास, ये जो है अशोक का एक बड़ा प्रस्तर शिलालेख है और ये आज भी वहाँ पर विद्यमान है। अब चैत्यों की बात करते हैं कि चैत्य क्या थे। तो विहार के साथ ही चैत्य भी हुआ करते थे। तो चैत्य जो है बौद्ध और जैन मंदिर थे। बहुत ज़्यादातर इनका जो है जोड़ जो जाता है वो बौद्धों के साथ जोड़ा जाता है, बौद्ध धर्म के साथ जोड़ा जाता है, लेकिन जैन धर्म में भी बहुत से चैत्य मिलते हैं। और इनके अंदर जो है बौद्ध जो चैत्य हैं उनमें एक स्तूप होता है जिसमें जो कि बुद्ध से जुड़ी हुई कोई चीज़ें उसमें सुरक्षित रखी जाती हैं। तो चैत्य जो है संस्कृत शब्द चिता से व्युत्पन्न हुआ है, पाली भाषा में इसी को चैत्य बोलते हैं। तो चिता से ही चैत्य बना है, यानी कि इसमें जो है मूलतः चिता शब्द जो से संबंधित होने का मतलब है, जैसे यहाँ पे वर्णन है चिता भव चैत्य, यानी कि चिता से ही चैत्य जो है बना है। तो ये चिता स्थल जो है पर मृत व्यक्ति के पावन राख जो है, पवित्र राख के ऊपर जो है उनका स्मृति में जो भवन बनाए, उनकी याद में भवन बनाए या वृक्षारोपण करने की प्राचीन भारतीय परंपरा थी। तो इसका उल्लेख जो है ब्राह्मण ग्रंथों में, बौद्ध ग्रंथों में और जैन साहित्य में भी हुआ है। तो ये नहीं है कि ये सिर्फ बौद्ध धर्म से ही जुड़े हुए हैं, अन्य में भी चैत्य नाम का वर्णन आया। जैसे रामायण जो है ब्राह्मण ग्रंथ माना जाता है, इसमें जो है यहाँ पर देखिए इस रामायण के जो है इस शब्द के अंदर यहाँ पर चैत्य शब्द का उल्लेख हुआ है। इसी तरह महाभारत में भी कई स्थानों पर इसका उल्लेख आया है। जैसे यहाँ देखिए देवस्थानेषु चैत्येषु नागामलेषु च, तो ये महाभारत के तीसरे अध्याय में इसका वर्णन है। और इसी तरह से जो है आप देख सकते हैं कि ये दूसरे जो है प्रसाद गोपुरम संभ चैत्य देव गुहादिशु, तो ये जो है नौवें अध्याय से लिया गया है इसका, तो इसमें भी चैत्य शब्द का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। तो यहाँ तीसरे बार जो है इसका प्रयोग यहाँ चैत्य पुपाम्बिका भूमिरस्य सावनाकारा, ये महाभारत के पहले अध्याय में जो है इसमें लिया गया है दो सौ उनतीस नंबर श्लोक में। तो इस शब्दों में पावन वेदी जो है देवस्थान प्रसाद और धार्मिक वृक्ष आदि के लिए चैत्य शब्द जो है ये प्रयोग होते थे। पावन वेदी, वेदी जहाँ यज्ञ किया जाता है, देवस्थान यानी कि देवताओं का स्थान, प्रसाद यानी कि महल और धार्मिक वृक्ष जो बोधि वृक्ष से भी जोड़ा जा सकता है। तो चैत्य का जो अर्थ है वो क्या होता है? तो चैत्य में क्या होता है कि एक स्तूप बना होता है और उसके चारों तरफ जो है एक जो है बड़ा भवन बनाया जाता है, जिसके अंदर बैठकर जो है बौद्ध धर्म के भिक्षु और उसके अनुयायी यहाँ पर सत्संग किया करते थे, आपस में धार्मिक विचार किया करते थे। तो गुहा मंदिर जो है, चैत्य गृह जो है, ये प्राय गुफा मंदिर होते थे और इन्हें गुहा मंदिर भी कहते हैं। तो बौद्ध धर्म में जो है ये भिक्षु जो है धर्म प्रचार के लिए जाया करते थे। तो अशोक ने जो है इन्हें काफ़ी सारी गुफाएं जो हैं भिक्षुओं को दे दी थी, जहां इन्होंने चैत्यों का निर्माण कराया था। तो पूजा के लिए जो है चैत्य का प्रयोग किया जाता था। यहाँ पर रह के जो है वो मेडिटेशन यानी कि ध्यान वंदना आदि किया करते थे। और चैत्य गृहों के समीप ही भिक्षु भिक्षुणियों के निवास के लिए विहार भी बनाए जाते थे, यानी कि विहार और चैत्य दोनों एक दूसरे के साथ ही होते थे। चैत्य जहाँ होगा वहाँ विहार जरूर होगा, क्योंकि जो भिक्षु थे वो चैत्य के अंदर पूजा और धार्मिक जो है आयोजन ध्यान वगैरह किया करते थे, सभा होती थी, लेकिन रहते वो थे विहार के अंदर ही। तो चैत्य और विहार साथ साथ पाए जाते हैं। तो बौद्ध परंपरा में जो है चैत्य गुफाएं जो हैं धार्मिक पूजा अर्चना, चिंतन, तपश्चर्या, तप करना, मेडिटेशन करना, इसके लिए जो है धर्मोपदेश आदि के लिए जो सभागृह का काम करते थे। तो यहाँ पर इनकी जो है धार्मिक मीटिंगें हुआ करती थी। अब स्तूप जिसका जो हमारा है, जो मेन चर्चा का विषय है वो स्तूप, उस पर हम बात करते हैं। तो कुछ स्तूप जो हैं जो काफ़ी मशहूर हैं, जैसे sanchi ka stup, amrawati ka stup जो कि अब अवशेष मात्र है और संग्रहालय में है, और सारनाथ का स्तूप। जो बौद्ध धर्म के कुछ पवित्र स्थल रहे हैं, वो जो गौतम बुद्ध और उनसे जीवन से जुड़े हुए मुख्य हैं, जैसे लुम्बिनी है, आपका सारनाथ है, इसी तरह से बोध गया और कुशीनगर वगैरह जो है, ये गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े हुए कुछ मुख्य जो हैं स्थान रहे हैं। सांची के भी इनका पवित्र स्थान है, लेकिन सांची में कभी भी गौतम बुद्ध नहीं आए थे, तो ये उनसे जो जीवन से जुड़ा हुआ नहीं है। लुम्बिनी है जो वो गौतम बुद्ध का जन्म स्थल है, यहाँ उनका जन्म हुआ था और बोध गया के अंदर जो है उन्होंने बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्ति की थी। इसी तरह से सारनाथ में जो है उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था बुद्धत्व प्राप्त करने के बाद, और कुशीनगर जो है वहाँ पर उन्होंने महानिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। तो स्तूप जो है बनाने के कारण क्या थे, तो इनके ऊपर हम चर्चा करते हैं। तो यहाँ जो है नक्शे के अंदर बौद्ध धर्म से जुड़े हुए कुछ पवित्र स्थल दिखाए गए हैं, जैसे लुम्बिनी, कुशीनगर, सारनाथ, सांची, अमरावती, अजंता और इस तरह से कार्लेज वगैरह जो हैं ये दिखाए गए हैं। तो ये स्थान जो हैं जैन इससे बौद्ध धर्म से काफ़ी जुड़े हुए हैं और इनके पवित्र स्थान माने जाते हैं, जैसा कि हम अभी भी चर्चा करे थे। तो ये यहाँ पर इन पवित्र स्थानों पर जो है क्योंकि या तो गौतम बुद्ध से किसी न किसी रूप से जुड़े हुए रहे हैं, या तो उन्होंने वहाँ पर जो है कहीं जन्म हुआ है, कहीं शिक्षा वो जो है ज्ञान प्राप्त किया, कहीं जो है उन्होंने प्रथम बार उपदेश दिया या निर्वाण प्राप्त किया, या वहाँ वो काफ़ी समय तक रहे हों, तो इस तरह से जुड़े हुए हैं। तो बुद्ध की जो जब महानिर्वाण प्राप्त हुआ तो अशोक ने जो है उनके अवशेषों के सैकड़ों हजारों भाग करके जो है देश के प्रत्येक कोने में जो है उन अवशेषों के को जो है ले जाके स्थापित किया और वहाँ पर जो है स्तूप बनवाए। तो अशोकावदान नाम के जो बौद्ध धर्म ग्रंथ हैं उसके अनुसार यहाँ इसमें लिखा हुआ है अशोकावदान में कि बुद्ध के अवशेषों के हिस्से हर महत्वपूर्ण शहर में बांटकर उसके ऊपर स्तूप बनाने का अशोक ने आदेश दिया था। तो ईसा पूर्व दूसरी सदी में भरहूत, सांची और सारनाथ जैसी जगहों पर स्तूप बनाए जा चुके थे। तो ये जो है उस समय के स्तूप हैं, जैसे ये भरहूत का स्तूप और ये सांची जो है इसका स्तूप जो आज भी विद्यमान है, और सारनाथ का स्तूप जो है ये जो है उस समय दूसरी शताब्दी में ही बनाए जा चुके थे। और स्तूप कैसे बनाए जाते थे, इन्हें फाइनेंस कौन करता था, कहाँ से इसका पैसा आता था। तो स्तूप की जो है वेदियाँ और स्तंभ पर मिले अभिलेखों से पता लगता है कि ये जो है ज़्यादातर दान से बनाए जाते थे। जैसे ये बॉक्स के अंदर जो लिखा हुआ है ये शब्द जो है दान शब्द का, दान शब्द यहाँ पर आया है, जो कि उस समय की पाली भाषा में ये लिखा हुआ है। सेम देखिए वर्ड ऊपर भी ऐसा ही लिखा हुआ है जो दान के लिए आया है, यानी कि दानदाता जो है अपना दानदाताओं ने अपने हिसाब से जो है उसके कुछ कुछ हिस्सों का निर्माण कराया था, जो धीरे धीरे ये निर्माण हुआ है। एकदम जो आज जिस अवस्था में हमारे को स्तूप मिलते हैं उसमें नहीं थे, धीरे धीरे इनमें जोड़ा गया। ये दान ज़्यादातर या तो राजाओं द्वारा दिए गए, जैसे सात वंश वंश के राजाओं के द्वारा। इसके अलावा कुछ शिल्पकारों और व्यापारियों की श्रेणियाँ समूहों ने भी दान दिया था। जैसे सांची के में एक तोरण द्वार का हिस्सा जो है हाथी दांत के काम करने वाले शिल्पकारों के दान से बनाया और उसमें हाथी दांत का प्रयोग भी किया गया है। तो सैकड़ों महिलाएं और पुरुषों ने भी दान के अभिलेखों में नाम आता है। कभी-कभी वो अपना खुद का नाम लिखवाते थे, कभी वो पूरे गांव की तरफ से अगर दान दिया जाता था शहर की तरफ से तो गांव और शहर का नाम, और कभी कई बार वो अपना पेशा और रिश्तेदार का नाम भी साथ में लिखवा दिए जाते थे। तो इन इमारतों को बनाने में भिक्षु और भिक्षुणियाँ, जिन्हें भिक्षु और भिक्षुनियाँ कहा जाता है, उन्होंने भी दान दिए हैं। तो जो कुछ भिक्षु और भिक्षुनियाँ उनने भी अपना जो निजी संपत्ति दान दे दी इसके लिए। तो स्तूप की जो संरचना है, जो मेन है उसको समझना, वो उसके ऊपर जो है यहाँ पर दो प्रदक्षिणा वाले स्तूप का जो है प्लान दिया हुआ है। इसमें ये दो प्रदक्षिणा स्थल हैं, पहले ये नीचे वाला प्रदक्षिणा स्थल और ऊपर वाला प्रदक्षिणा स्थल। तो ये स्तूप की जो मेन संरचना है, जिस इसका मतलब होता है, स्तूप का मतलब होता है टीला, यानी कि एक गोल टीला है। तो ये गोलार्ध होता है, आधा गोला है और जो मिट्टी के एक टीले की तरह होता है। इस भाग को अंड कहा जाता है। इस तरह से अर्ध गोलाकार भाग जो है इकट्ठा मिट्टी का एक टीला बना दिया जाता है और उस टीले को अंड कहा जाता है। ये मेन इसका भाग होता है। और इस अंड को जो है इसका तुलना जो है एक बड़े विशाल हाथी से भी की जाती है और इसको माना जाता है कि एक विशाल हाथी की तरह है और उससे जोड़कर भी इसको देखा जाता है। तो ये अंड है, अंड का जो है इसके ऊपर जो है एक आयताकार हिस्सा जो है अंड के ऊपर हर्मिका होती है। ये जो है एक आयताकार भाग होता है हर्मिका, एक जो है बालकनी की तरह होता है, जैसे कि छज्जों पे बालकनी बनाई जाती है उस तरह से ये चतुर्भुज के आकार का है और इसका ढांचा जो है देवताओं का प्रतीक घर है। यहाँ पर जो है अस्थियों को सुरक्षित इसके अंदर वाले भाग में रखा जाता था। तो यहाँ पर ये जो है आयताकार शेप में होता है और इसके ऊपर एक रेलिंग बनी होती है, तो इसको जो है छज्जे को हर्मिका कहा जाता है। तो ये हर्मिका में ही जो है अवशेषों को अंदर जो है सुरक्षित रखा जाता है। और जो अंड है वो अर्ध गोलाकार है, जबकि हर्मिका क्या है वो आयताकार भाग होता है। तो ये जो है दोनों में फ़र्क है और अंड के ऊपर ही हर्मिका होती है। और जो है हर्मिका के अंदर एक मस्तूल सा एक बड़ा सा डंडा लगा हुआ होता है जिसे यष्टि कहा जाता है। तो ये जो ऊपर बीच में एक छड़ लगाई जाती है बड़ी, उसको यष्टि बोलते हैं। और इसके ऊपर जो है यष्टि में तीन जो है छतरियाँ लगी होती हैं। तो ये जो है यष्टि का भाग है और इसके ऊपर तीन छतरियाँ जो है यहाँ पे मेन जो सांची का स्तूप है उसमें लगी है। कहीं कहीं पर एक छतरी मिली है और कहीं छतरियाँ नहीं भी हैं। तो छतरी जो है ये भी बौद्ध धर्म से के प्रतीक के रूप में है और इसका वर्णन हम आगे करेंगे। तो टीले के चारों ओर एक वेदिका बनी होती है। ये वेदिका जो है मतलब इस पवित्र स्थल को शेष दुनिया से अलग करती है, यानी कि ये बाउंड्री है इसकी और यहाँ तक ये पवित्र स्थल को इससे अलग करती है। ये ज़्यादातर क्या होती है कि या तो आजकल तो सांची के स्तूप में तो ये पत्थरों की बनी हुई है, लेकिन पहले जो है ये बांस और काठ से घेरा गया था, यानी कि लकड़ी के और बांस से इसका घेराव किया जाता था। तो ये चारों दिशाओं में खड़े तोरण द्वार जो हैं, इसके ऊपर तोरण द्वारों के ऊपर खूब नक्काशी की जाती थी। ये तोरण द्वार अंदर प्रवेश करने वाले दरवाजे जो हैं ये चारों दिशाओं में लगाए जाते थे, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण में, और उन पे खूब जो है नक्काशी की जाती थी और ये जातक कथाओं से जुड़े हुए थे। जब छतरी की बात करें तो ये तीस तीन स्तरीय होती थी। पहला जो है बुद्ध का, दूसरे एक संघ का और एक धर्म का प्रतीक होता था। जैसे इनका है ना, बुद्धम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। तो ये बुद्ध, धर्म और संघ को के प्रतीक तीन छतरियाँ इसमें हैं। एक बार फिर इसके प्लान को देखते हैं। ऊपर ये छतरियाँ दी गई हैं और ये जो है अंड का भाग है, जैसे ये अंड है अर्धगोलाकार भाग, और ये जो है ऊपर हर्मिका है जो आयताकार है, और इस हर्मिका के अंदर ही जो है मेन अवशेष रखे जाते थे। इसके ऊपर जो है तीस तीन स्तरीय जो है छतरी होती थी जो यष्टि नाम के एक डंडे के ऊपर टिकी हुई होती थी। तो ये छतरियाँ जो हैं तीन स्तरीय हैं और जो कि आपको जैसे बताया कि बुद्ध को, धर्म को और संघ का प्रतीक थी। और इसके अंदर जो है दो प्रदक्षिणा पथ हैं, एक ऊपरी प्रदक्षिणा पथ जो इसके तरफ परिक्रमा लगाने के लिए और एक जो है नीचे वाला प्रदक्षिणा स्थल है। और इसके अलावा इसमें ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ भी बनाई गई हैं, जिससे जो है ये सीढ़ियाँ जो हैं बनाई गई हैं जिन्हें सोपान बोलते हैं। तो ये जो है आप यहाँ पर हैं, इस सीढ़ियाँ हैं ऊपर जो निचले प्रदक्षिणा स्थल से ऊपर के प्रदक्षिणा स्थल पर आने जाने के लिए। और ये बाहर की तरफ जो है ये जो रेलिंग है ये वेदिका कहलाती है और इसमें चार जो हैं तोरण द्वार हैं अंदर प्रवेश करने के। मेन जो इसमें एंट्रेंस है वो पूरी द्वार से होती है और इससे पर में से प्रवेश करके दक्षिणाव्रत जो है यानी कि दक्षिण दिशा की तरफ से प्रदक्षिणा करते हैं। जो आज जो सांची का स्तूप दिखाई देता है ये आज उसी रूप में नहीं है। इसे अशोक की प्रिय पत्नी ने बनाया था, जो कि विदिशा की ही रहने वाली एक व्यापारी की पुत्री थी और उस समय जो है इसका निर्माण जो है ईंटों के द्वारा किया गया था और आकार भी इसका काफ़ी छोटा था। बाद में सातवाहन शासकों ने जो है इसके ऊपर पत्थर से इसको और घेरा लगा दिया ताकि इसको सुरक्षित रह सके और ये और बड़ा हो गया। तो इस तरह से सातवाहन शासकों ने इसके ऊपर जो है ये बनाया और उसके ऊपर जो है हर्मिका और यष्टि और जो है छतरी भी लगाई और इसके भारत की तरफ जो है वेदिकाएं भी बनाई गई और प्रदक्षिणा पल पथ बनाए गए। अब जो है प्रदक्षिणा पथ यानी कि परिक्रमा पथ की बात करते हैं तो ये प्रदक्षिणा पथ जो है दिखाया गया है, इसी में से ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ भी बनाई गई हैं। तो धीरे धीरे इस प्रकार जो अशोक ने बनाया था वो सरल स्थल था, जहाँ पे इसके बाद में तो इसके ऊपर आसपास बगीचे भी विकसित किए गए। तो अंदर प्रवेश करने के लिए पूर्वी जो है द्वार से प्रवेश किया जाता है और सांची और बारूद के जो स्तूप हैं उनमें जो है अलंकरण भी किया गया है और बाकी के जो स्तूप हैं इसमें तोरण द्वार और वेदिकाएं भी हैं। वैसे ज़्यादातर स्तूप जो है साधारण प्रकार के होते हैं, लेकिन ये इनमें काफ़ी सजावट की गई है। तो पत्थर की वेदिकाएं उस समय जो है बांस या काठ के घेरे के समान होती थी, यानी कि बांस और लकड़ी से से घेरा किया जाता था ताकि पवित्र स्थल को सुरक्षित रखा जा सके। ये जो है प्रदक्षिणा स्थल है जो purvi torandwar से प्रवेश करने के बाद जो है इसमें दाईं तरफ को रहते हुए टीले के दक्षिणाव्रत यानी कि दक्षिण दिशा से होते हुए जैसे सूर्य परिक्रमा करता है दक्षिणाव्रत, उसी उसी पर पथ का अनुसरण करते हुए लोग ये चलते हैं। पर दक्षिणा पथ के बीच में ही जग स्थान स्थान पर गौतम बुद्ध की मूर्तियां भी लगी हुई हैं। आज ये खंडित अवस्था में है। इस मूर्ति का भी देखिए यहाँ पर जो है ये गर्दन पहले नहीं थी, जो बाद में जोड़ी गई है। यहाँ पे निशानों से पता लगता है जोड़ी गई है। ये जो है सीढ़ियाँ हैं जो ऊपर जाने का, निचली प्रदक्षिणा स्थल से ऊपर जाने के लिए जो है इस प्रकार की सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। अब अलंग सारे स्तूप जो हैं साधारण नहीं हुआ करते थे, कुछ स्तूप जो है काफ़ी अलंकृत थे। सबसे ज़्यादा जो खूबसूरत स्तूप था वो amrawati ka stup था, जो कि आंध्र प्रदेश में मौजूद है, जो आज उसको राजधानी बनाने जा रहा है आंध्र प्रदेश। तो उस अमरावती में ये स्तूप था। अब केवल इसके अवशेष हैं, बाकी जो जगह है वो सारे इसके अवशेष जो हैं संग्रहालयों में इकट्ठे अलग अलग जगह बांट दिए गए। तो ये जो है स्तूप जो है काफ़ी अलंकृत थे, इस पर नक्काशी की जाती थी। तो अमरावती और पेशावर का ये जो है शाहजी की ढेरी के नाम से जो ये स्तूप है, यहाँ पर जो है का ये भी काफ़ी अलंकृत था और इस पर भी काफ़ी सारी ताक और मूर्तियाँ जो है उकेरी गई थी, अंकित की गई थी, क्योंकि देखभाल की कमी की वजह से आज ये इस स्थिति में है। तो जो है अब बौद्ध धर्म का प्रचार अफगानिस्तान और मध्य एशिया तक काफ़ी उस समय था, इसलिए वहाँ पर भी जो है ये स्तूप पाए जाते हैं। तो ये जो है इसके अवशेष अमरावती के जो हैं संग्रहालयों में मिल रहे हैं, आज वहाँ पर कुछ भी नहीं है। अब सांची की बात करते हैं तो सांची जो है ये सांची का रेलवे स्टेशन है और यहाँ से जो है सांची का जो है स्तूप जो है मात्र पंद्रह मीटर की पैदल दूरी पर है। और सांची जो है मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में बेतवा नदी के किनारे एक छोटा सा गांव है और यहाँ की आबादी भी बहुत कम है, बहुत शांतिपूर्ण स्थान है। और ये भोपाल से जो है छियालीस किलोमीटर पूर्वोत्तर में है और बेसनगर और विदिशा से ये जो है ये देखे भोपाल से ये जो है चालीस किलोमीटर की ये दूरी है इसकी, यहाँ नक्शे में देखिए छियालीस किलोमीटर की। और जो है आपका विदिशा से जो वहाँ पर भी काफ़ी सारे जो हैं स्तूप हैं विदिशा में, उससे ये दस किलोमीटर की दूरी पर है। तो इस तरह से जो है इसके आसपास के इलाकों में भी काफ़ी सारे जो है बौद्ध धर्म के स्मारक मिलते हैं, जो कि तीसरी शताब्दी से बारहवीं शताब्दी के बीच के काल के हैं। तो मात्र दस किलोमीटर के दूरी पर ही ये जगह है और वहाँ उस पर भी जाकर जो है स्तूपों के दर्शन किए जा सकते हैं। तो इस तरह से तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी के बीच के काल में ये बने हैं। तो ये सांची का जो स्तूप है ये रेलवे स्टेशन से मात्र पंद्रह मिनट की पैदल दूरी पर है। तो पंद्रह मिनट में पैदल चल के भी जा जाया जा सकता है, इसका मतलब काफ़ी नज़दीक ही है और यहाँ पर स्टेशन से के पास ही इसको पर स्थित है। और यह सड़क मार्ग और रेल मार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है। तो इस पर यहाँ इस नक्शे में आप देख सकते हैं कि ये सांची जो है ऊपर दिखाया गया है, ये रेल मार्ग और सड़क मार्ग दोनों के ऊपर ये रेल मार्ग है और जो है ये सड़क मार्ग है, तो सब सबसे ये जुड़ा हुआ है और यहाँ पर आसानी से आप पहुँच सकते हैं। तो सांची जो है ये बौद्ध धर्म का इसीलिए जो है काफ़ी बड़ा जो है धार्मिक केंद्र रहा है। तो यहाँ पर सांची की जो भौगोलिक भौगोलिक स्थिति है वो है तेईस पॉइंट अड़तालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश से सतहत्तर पॉइंट सतहत्तर डिग्री पूर्व देशांतर रेखा के ऊपर है। तो ये जो है तेईस पॉइंट अड़तालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश का मतलब ये है कि ये जो है आपके कर्क रेखा के ऊपर स्थित है। तो ये कर्क रेखा का यहाँ बोर्ड भी लगा हुआ है और समुद्र तल से इसकी ऊंचाई जो है चार सौ मीटर है। तो ये कर्क रेखा जो है इसके अंदर से सांची के में से होकर गुजरती है। तो इस तरह से जो है ये भौगोलिक रूप से भी काफ़ी महत्वपूर्ण जगह है। तो यहाँ आप देखें उदयपुरी उदयगिरी में से जो है सांची पास ही है और यहाँ पर जो है बौद्ध स्तूप हैं और उनमें से एक बौद्ध स्तूप जो है बयालीस फीट ऊंचा है और ये मात्र दस किलोमीटर की दूरी पर ही यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर भी स्तूपों के दर्शन के लिए दौर बौद्ध धर्मावलंबी जाते रहते हैं। तो सांची के स्तूपों की कला जो है बड़ी प्रख्यात है। सांची से जो है पाँच मील की दूरी पर जो है सोनारी के पास जो है आठ बौद्ध स्तूप हैं और सात मील दूर जो है भोजपुर में सैंतीस बौद्ध स्तूप हैं। तो सांची से पहले baudh vihar में में भी baudh vihar थे, जो जो है baudh vihar के अवशेष हैं जहाँ पर कई सारे कमरे होते थे और इसके ऊपर अंदर बीच में हॉल है और इसके ऊपर कहते हैं कि लकड़ी की एक काष्ठ की छत होती थी जो कि एक भीषण आग के द्वारा नष्ट हो गई। इसके अलावा जो है यहाँ पर एक सरोवर भी है और इसकी सीढ़ियाँ जो हैं वो गौतम बुद्ध के समय की हैं। तो ये जो है अब अब भी वहाँ पर पाए जाते हैं। तो इसके अंदर जो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग द्वारा सरोवर में पानी भरा जाता था। ये देखिए उसी तरह विहार के जो हैं जो है यहाँ पर अवशेष हैं और जहाँ पर काफ़ी सारे कमरे होते थे जहाँ बौद्ध भिक्षु रहा करते थे। तो ये सांची का जो स्तूप है ये प्लेन ज़मीन पर नहीं है बल्कि पहाड़ी के ऊपर स्थित है और इसके ऊपर चढ़कर जो है जाना पड़ता है। सांची के मुख्य द्वार के पास लगा हुआ ये पत्थर जो है हमारे को इसके बारे में पूरी जानकारी देता है कि किस तरह से बौद्ध धर्म के संरक्षक महान अशोक ने तीसरी सदी ईसा पूर्व में जो है सांची में बुद्ध स्मारक का इसका निर्माण किया था पहाड़ी के ऊपर भिक्षु जीवन के लिए जो है, क्योंकि यहाँ पे शांति और एकांत का वातावरण था। तो ये यहाँ पर जो है कहा है कि विदिशा नामक समृद्ध और संपन्न नगरी थी। तो अशोक ने यहाँ पर पत्थर का एक स्तंभ बनवाया और ईंटों का एक स्तूप बनवाया और शुंग काल में, शुंग जो है दूसरी सदी ईसा पूर्व में ये हुए हैं और इन्होंने यहाँ इस पे इसका परिवर्धन किया, यानी कि इसको और बड़ा किया और इसकी निचली वेदिका बनाई, सोपान मार्ग बनाया, ऊपर की प्रदक्षिणा बनाई हर हर्मिका सहित जो है इसके कुछ मंदिर भी बनवाए और साथ ही इन्होंने जो है यहाँ पर जो है काफ़ी इसका विकास कार्य किया और स्तूप नंबर दो और स्तूप नंबर तीन भी बनवाए। सातवाहन जो शासन है वो इसके जो है लगभग सौ साल बाद जो है, क्योंकि यहाँ ये दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व था और ये प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व है, यानी कि लगभग सौ वर्ष के अंतराल के बाद जब सातवाहन युग आया, सातवाहन शासकों ने स्तूप एक में चारों जो है तोरण द्वार जो हैं वो जोड़े। तो ये सौ वर्ष के अंतराल के बाद फिर इसमें ये कार्य हुआ कि चारों तोरण द्वार जोड़े गए और जो है स्तूप नंबर तीन में एक तोरण द्वार लगाया गया। और इसके प्रारंभिक तीन शताब्दियों तक इस तरह से इसमें कार्य जो है मंद गति से चला, लेकिन स्तूप नंबर एक के चारों ओर के प्रवेश द्वारों में जो प्रदक्षिणा पथ में लगी हुई चार बुद्ध मूर्तियां जो है इसमें लगाई गई और यहाँ पर जो है अनेक मंदिरों का भी निर्माण किया गया। और इसके बाद भी प्रतिहार और परमार शासकों ने जो है यहाँ पर अनेक मूर्तियाँ बनवाई और मंदिरों का निर्माण कराया, जिसमें 45 नंबर जो है मंदिर भी प्रमुख है। तो ये वह मार्ग है जिस पर से होकर हम जो है पूर्वी मार्ग से जो है सांची के स्तूप नंबर जो मुख्य स्तूप है, स्तूप नंबर जो है एक में जा सकते हैं। तो यहाँ पूर्वी द्वार से जो है प्रवेश किया जाता है और पूर्वी द्वार से प्रवेश करने के बाद जो है इसका प्रदक्षिणा जो है मार्ग पे हम आ जाते हैं। और ये प्रदक्षिणा स्तूप नंबर एक के जो है इसमें वेदिका को पार करके इसके अंदर जाके जो प्रदक्षिणा मार्ग आता है उससे जो है जाया जाता है। ये जो है स्तूप संख्या दो है। तो ये स्तूप जो है काफ़ी उजड़ी हुई अवस्था में है और अब अवशेष भर रह गया है। स्तूप नंबर तीन जिसकी बात पहले हुई थी ये है, ये काफ़ी अच्छी हालत में है, लेकिन इसमें एक ही प्रदक्षिणा मार्ग है और एक ही जो है प्रवेश द्वार है जो कि सातवाहन शासकों ने बनवाया था। तो एक प्रवेश द्वार यानी कि जो है इसका तोरण द्वार एक है, जबकि स्तूप एक में जो है चार तोरण द्वार थे, तो एक तोरण द्वार ही इसको अलग करता है। और एक और खासियत इसमें यह है कि जो स्तूप नंबर एक है उसके ऊपर तीन मन जो है तीन भागों में बटी हुई छतरी थी, जबकि स्तूप नंबर तीन जो यहाँ पे शिलालेख पे जैसे लिखा हुआ है तो उस पर जो है एक ही छतरी है, मतलब तीन छतरियाँ नहीं है। ये भी इनको जो है अलग करता है दोनों से। तो इस प्रकार ये यहाँ पर है। तो यहाँ पर जो है जो तोरण द्वारों में जो है इनको देखने पे ऐसे लगता है जैसे एक राजा जो है घोड़े पे जा रहा है और कहीं भ्रमण के लिए जा रहे हों। तो और या कुछ लोग ऐसे कहते थे कि ये बुद्ध जो है जब जा रहे थे भ्रमण के लिए उसका चित्र है, या कुछ लोग अन्य संदर्भों से जोड़ते हैं। लेकिन जो साहित्य का अच्छे से अध्ययन किया गया बौद्ध साहित्य का, तो उसमें ये पता लगा कि ये हाथी पर जाना या घोड़े पर जाने वाला दृश्य बुद्ध से जुड़ा हुआ ना होकर जो है ये।
जो है जातक कथाएँ जो कि बौद्ध धर्म में बहुत महत्वपूर्ण हैं और उनसे लिया गया एक वृत्तांत है और इसका जो है uttari toran dwar पर ये घटना क्योंकि अं, जो अंकित है वो जो है वेसांतर जातक से ली गई है। तो ये कहानी एक ऐसे दानी राजकुमार की है जो अपना सब कुछ जो है एक गरीब ब्राह्मण को सौंप कर परिवार सहित जंगल में रहने चला गया था। तो उस घटना को इस पर जो है अंकित किया गया है। तो इस प्रकार जो है जात इनको शिलालेखों के ऊपर आकृतियों को समझने के लिए हमारे को जो है काफ़ी जो है बौद्ध साहित्य का भी अध्ययन करना होगा। जैसे यहाँ कुछ आकृतियों में यहाँ वृक्ष दिखाया गया है और उसके सामने जो है लोग पूजा करने की मुद्रा में बैठे हुए हैं। तो ये ये नहीं बता रहा कि वृक्ष की पूजा यहाँ पे की जा रही थी, जैसा कि कनिंघम ने कहा कि वृक्षों की, सर्पों की पूजा होती थी। तो ये जो है बौद्धि वृक्ष का पेड़ है और जहाँ पर बुद्ध को बैठकर जो है इसके नीचे बैठकर ज्ञान प्राप्ति हुई थी और वो जो है बुद्ध बन गए थे। तो ये बुद्ध का प्रतीक मानकर दिया किया इसको यहाँ पर पूजा जाता है। तो बौद्धि वृक्ष का चित्र जो है इसी को बुद्ध माना जाता है। तो ये वृक्ष पूजा नहीं है बल्कि जो है गौतम बुद्ध के प्रति उनकी श्रद्धा है। तो इसको जो है ध्यान मुद्रा में, क्योंकि इसके नीचे गौतम बुद्ध बैठते थे तो इसीलिए ये ध्यान की अवस्था का प्रतीक है। तो प्रारंभिक मूर्तिकार जो थे वो बाद में तो वो गौतम बुद्ध की मूर्तियाँ बनाई जाने लगी, लेकिन शुरू में जो है मूर्तियाँ नहीं बनाई जाती थी तो उनको जो है प्रतीकों के माध्यम से दिखाया जाता था। जैसे पेड़ को दिखाना बुद्ध की ध्यान की दशा को बताता था। इसी तरह से कहीं स्तूप, जैसे इसी खंबे के में जो है ये स्तूप जो है दिखाया गया है, ये महापरिनिर्वाण प्राप्त करने का प्रतीक है। परिनिर्वाण का जो है प्राप्त करना जो है मतलब मृत्यु को होना, यानी कि जीवन मरण के बंधनों से मुक्त हो जाना, ये परिनिर्वाण कहलाता है। और गौतम बुद्ध का जो है वो महापरिनिर्वाण कहलाता है। तो महापरिनिर्वाण का प्रतीक जो है स्तूप है, क्योंकि इसके अंदर जो है गौतम बुद्ध की अस्थियाँ या निशानियाँ जो हैं उनके द्वारा उपयोग की गई सामग्रियों को रखा जाता है। ये हमारा चक्र है, ये चक्र भी एक स्तंभ पे दिखाया गया है जो कि धर्म चक्र कहलाता है। ये हमारे भारत के तिरंगे झंडे के अंदर भी जो है सफ़ेद वाले भाग में दर्शाया जाता है। तो ये धर्म चक्र जो है अशोक से लिया गया है। तो अशोक ने जो है इसको सारनाथ से में लिया, तो पहले उपदेश का प्रतीक है, इसे धर्म चक्र के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो है इस चक्र जो है धर्म का प्रतीक है, तो बुद्ध के द्वारा दिए गए पहले उपदेश का प्रतीक है। खंबे एक जो है तोरण द्वार के खंबे के ऊपर ये एक मूर्ति है जो एक वृक्षों की को पकड़ के एक महिला खड़ी है। तो इसके बारे में कहा जाता था कि ये किस लिए बनाया गया है। तो बाद में अध्ययन करने में पता लगा कि संस्कृत भाषा में एक शाल भंजिका नाम की एक देवी हुई है, उसकी ये मूर्ति है। जो ये स्त्री जिस भी वृक्ष को छूती थी उस पर वो फूलों और फलों से लद जाते थे, तो इनको जो है शुभ का प्रतीक माना जाता था। तो शाल भंजिका देवी है ये, ना कि जो है इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए किसी महिला का चित्र। एक और खंबे के ऊपर जो है एक महिला का चित्र है जिसके ऊपर जो है हाथी जो है उसके ऊपर पानी बरसा रहे हैं। तो इसको जो है ऐसा माना जाता था कि ये जो है देवी माया है, जो कि इनकी गौतम बुद्ध की माँ थी और उनको सपना आया था गौतम बुद्ध के जन्म से पहले, एक हाथी दिखाई दिया था, विशाल हाथी। तो ऐसा माना जाता है कि वे माया से इनका है, ये महिला जो है माया है और जो गौतम बुद्ध की माँ थी जिन्होंने उनको जन्म दिया था, तो उस सपने से इसको हाथी को जोड़ के दिखाया गया है। तो ये कमल के फूल, कमल दल और हाथियों के बीच जो महिला की ये मूर्ति है और इसके ऊपर हाथी जो पानी छिड़क रहे हैं, इसको माया समझा जाता था। लेकिन बाद में इसका अध्ययन किया तो इतिहासकारों ने बताया कि ये एक लोकप्रिय देवी गजलक्ष्मी है। तो गजलक्ष्मी जो है ये सौभाग्य लाने वाली देवी मानी जाती थी और इनका संबंध जो है हाथियों से जोड़ा जाता था। हाथी जो है बुद्धिमत्ता और शक्ति का भी प्रतीक होता है, इसलिए जो है इनको यहाँ पे मूर्तियों में उत्कीर्ण किया गया। तो इसको माया और गजलक्ष्मी दोनों ही कुछ इतिहासकार मानते हैं। कहीं पर ये जो है वृक्ष, बौद्धिक वृक्ष दिखाया गया और आसपास बहुत सारे जीव जंतु जैसे सांप, बंदर, शेर, भैंसा, भालू आदि दिखाए गए हैं। तो जेम्स फर्गूसन नाम के जो इतिहासवेत्ता थे, उन्होंने यहाँ खंभों पे जो उनको इस तरह से टूटी अवस्था में मिले थे और यहाँ पर जो है काफ़ी सारे सांप, बंदर, गायें, हाथी वगैरह के इनके चित्र थे, बैल वगैरह के। तो उन्होंने ये नहीं समझा, उन्होंने सोचा ये जानवर लोगों को आकर्षित करने के लिए बनाए गए हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि ये जातक कथाओं से लिए गए हैं, क्योंकि जातक कथाओं में भी जो है मनुष्य के गुणों के रूप में जो है कथा के नायक जो है जानवरों को बनाया गया था। जैसे हाथी को शक्ति और ज्ञान का प्रतीक मानते थे। तो कला के के आधुनिक इतिहासकारों में जो है जेम्स फर्गूसन ने जो है सांची को जो है बताया कि यहाँ पर वृक्ष की और सर्प की पूजा का केंद्र है, क्योंकि ज़्यादातर पे जो बौद्धिक वृक्ष और सांप के चित्र दिखाए गए। तो लेकिन क्योंकि वो बौद्ध साहित्य से अनभिज्ञ थे और उस समय तक जो है बौद्ध ग्रंथों का ट्रांसलेशन यानी कोई अनुवाद भी नहीं हो पाया था, इसलिए वो उनके बारे में कम जानते थे। उन्होंने खाली मूर्तियों को देखकर ही इस निष्कर्ष पर पहुँच गए थे कि ये मूर्तियों में जो सांप वगैरह या वृक्ष बने हुए हैं, यही जो है उनकी पूजा के केंद्र रहे होंगे, वो यहाँ पे होता था। वो उनको ये मान नहीं सके कि ये बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई और एक महत्वपूर्ण इमारत है। तो सांची कैसे बचा और अमरावती क्यों उजड़ गया, उसके कारणों को हम देखते हैं। तो 19वीं शताब्दी में जब यूरोपियों ने सांची के स्तूप को लेकर काफ़ी दिलचस्पी दिखाई, तो वो जो है चाहते थे कि जैसे पूर्वी द्वार है, ये पूर्वी द्वार काफ़ी अच्छी हालत में था, तो इसको जो है पूर्ण जो purvi torandwar था उसको फ्रांसीसी जो है अपने म्यूज़ियम में, संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए चाहते थे। तो उन्होंने उस समय की भोपाल की बेगम शाहजहाँ बेगम से जो है इसे फ्रांस ले जाने के लिए इजाज़त मांगी थी कि वहाँ के म्यूज़ियम में रखने के लिए हमारे को ये दे दिया जाए। अंग्रेज़ों ने भी इसमें काफ़ी दिलचस्पी दिखाई और वो भी इसको ले लेना चाहते थे और उस समय इनका बड़े भूभाग पे शासन हुआ करता था अंग्रेज़ों का, लेकिन सौभाग्यवश जो है शाहजहाँ बेगम उनके दबाव में नहीं आए और उन्होंने बड़ी सावधानी से बनाई हुई इनके जो मूर्तियाँ थी, प्रतिकृतियाँ, उनसे ही उनको संतुष्ट कर दिया, इसीलिए आज ये इस अवस्था में है। तो अमरावती में जो मूर्तियाँ थी वो अंग्रेज़ अफसरों द्वारा उठाकर अपने बगीचों में सजावट के लिए ले जाई गई और या संग्रहालय में रख के दी गई। और वो ये कह के इन्हें उठा के ले जाते थे कि उनसे पहले वाले अफसर भी यही सब किया करते थे, वो भी इनको ले जाते थे, तो हमें ले जाने से क्यों मना किया जाता है। इस तरह से जो अमरावती जो का जो स्तूप था, जो इससे भी भव्य बनाया गया था और ग्रेनाइट पत्थरों का इस्तेमाल करके बनाया गया था, उसका जो है वो बगीचों की सजावट के लिए या जो है ब्रिटिश म्यूजियम और कलकत्ता म्यूजियम में उसको रख दिया गया। तो ये जो है हमारे शाहजहाँ बेगम और उनकी बेटी का चित्र है जो उनकी बाद में उनकी शासी शासन किया था। तो शाहजहाँ बेगम जो है और सुल्तान जहाँ बेगम इनकी बेटी जो है, इनका काफ़ी योगदान है। जो ये भोपाल राजवंश से थी। तो शाहजहाँ बेगम ने जो है, जैसा कि हम बता रहे हैं कि इसके रख रखाव के लिए काफ़ी धन अनुदान के रूप में दिया था, ग्रांट के रूप में दिया था। इनकी उत्तराधिकारी जो इनकी बेटी थी शाह सुल्तान जहाँ बेगम जो है, उन्होंने भी इसी परंपरा को आगे कायम रखा। तो ये जो है माँ बेटी जो वहाँ के शासिकाएँ थी, इस आज जो सांची का स्तूप बचा हुआ है वो इन दोनों की समझदारी और आर्थिक सहायता की वजह से बचा हुआ है। तो ये बौद्ध धर्म के के स्मारक को बचाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। तो जॉन मार्शल जो हैं, जो उस टाइम डायरेक्टर थे सर्वे ऑफ इंडिया के, उसने जो है जो है सांची के लिए कई महत्वपूर्ण ग्रंथ जो है लिखे थे, वो सुल्तान बेगम को समर्पित किए थे। तो सुल्तान जहाँ बेगम ने इसके लिए जो है एक म्यूज़ियम यानी कि संग्रहालय और अतिथिशाला यानी कि गेस्ट रूम भी बनवाया था, जिसमें जॉन मार्शल ने रहते हुए ये सारे पुस्तकें जो ये उन्होंने महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखे हैं, ये सभी पुस्तकें जो हैं वहाँ पे लिखी थी। इसीलिए उन्होंने अपनी जो पुस्तकें हैं वो सुल्तान जहाँ बेगम को समर्पित की थी। और सुल्तान जहाँ बेगम ने उनको प्रकाशित करने के लिए, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकों को प्रकाशित करने के लिए भी अनुदान के रूप में काफ़ी धन दिया था। तो इस तरह से जो है जॉन मार्शल जो थे उनसे काफ़ी इम्प्रेस्ड थे, तो उन्होंने अपनी पुस्तकें उन्हें समर्पित की। तो इसके जो है ये इन दोनों बेगमों द्वारा लिए गए विवेकपूर्ण निर्णय और जॉन मार्शल के इंटरेस्ट की वजह से ये स्तूप जो है वहाँ कायम है। और अच्छी बात यह है कि इस भाग्यशाली रहे कि इस पर किसी रेल ठेकेदार या निर्माता की नज़र नहीं पड़ी, नहीं तो वो इन पत्थरों का उपयोग जो है निर्माण कार्यों में कर सकते थे। क्योंकि जैसा कहा जाता है अशोक के जो वहाँ पर स्तंभ वो मिला है उसका उपयोग जो है गन्ने का रस निकालने के लिए किया जाता था लोगों के द्वारा। तो बौद्ध धर्म का जो महत्वपूर्ण केंद्र की खोज इसका उदाहरण है। इस जगह पर बाद के काल में कई सारे मंदिरों का भी निर्माण कराया गया। तो बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म के निर्माण के ने भी यहाँ पर निर्माण किया। तो ये जो है निर्माण कार्य जो है बारहवीं शताब्दी तक चलता रहा। तो मंदिर संख्या सत्रह जो है संभवतः प्राचीनतम बौद्ध मंदिर है और क्योंकि यह आरंभिक गुप्त काल का लगता है तो ये जो है वहाँ पर जो है प्राचीनतम बौद्ध मंदिरों में गिना जाता है। तो ये जो है आपको जैसा बताया कि ये गुप्त काल में बना था और इसकी छत जो है वो प्लेन थी, फ्लैट थी, तो उसकी चपटी छत थी और मूर्ति गर्भगृह जो है वहाँ पे वर्गाकार है जो कि मूर्ति रखने का स्थान कहलाता है, जहाँ पर देवी देवता की मूर्ति रखी जाती है। तो द्वार का मंडप है इसमें, ये जो प्रवेश द्वार का मंडप और चार जो है इसके स्तंभ हैं, ये एक दो तीन और चार सामने इसके स्तंभ बने हुए हैं जिन पे बाहर की साइड जो है डिजाइन उकेरे गए हैं। इन पे बाहर की तरफ जो है नक्काशी की गई है, अलंकृत किया गया और जो है मंदिर को एक परंपरागत छवि जो है नक्काशी वाली थी वो प्रदान करता है। लेकिन अंदर की तरफ से इन पे कोई नक्काशी नहीं है, समतल हैं और बिना किसी अलंकरण के हैं। यानी कि बाहर की तरफ से देखने पर तो ये अलंकृत लगते हैं, लेकिन अंदर की तरफ से जब हम देखते हैं तो उस सब तरफ से ये बिल्कुल समतल है और उस पर कोई जो है तराशी चीज़ नहीं गई थी। तो भारत में जो बौद्ध धर्म के पतन के साथ साथ सांची का स्तूप जो है वो प्रयोग में आना बंद हो गया और उपेक्षित हो गया और खंडर अवस्था में इस तरह से जैसा चित्र में दिखाया पहुंच गया। तो अब इसका ये इस हालत में कैसे पहुंचा, इसका जीर्णोद्धार कैसे किया गया? तो सबसे पहले जो है जनरल टेलर नाम के एक ब्रिटिश अधिकारी ने जो है अठारह सौ अठारह में सांची के स्तूप के अस्तित्व को दर्शाया था कि ये यहाँ पर कोई स्तूप रहा होगा। तो उस समय के जो अनप्रोफेशनल पुरातत्ववेत्ता थे या अव्यवसायिक पुरातत्ववेत्ता कहते हैं या खजाना ढूंढने वालों ने इस स्थान को खोद कर जो है काफ़ी नुकसान पहुंचाया। लेकिन जब तक ये परंपरा तब झुकी जब जनरल टेलर ने अठारह सौ अठारह में इसका जीर्णोद्धार कार्य आरंभ कराया। तो उन्नीस सौ बारह से 1919 के बीच जो है ढांचे को वर्तमान स्थिति में लाया गया। तो यह जो है सब जॉन मार्शल की देखभाल में हुआ, क्योंकि जॉन मार्शल वहीं रहकर इसका काम करा रहे थे और उन्होंने वहाँ पर कई सारे ग्रंथ भी लिखे थे। तो आज जो है लगभग 50 स्मारक स्थल जो है सांची के टीले पर ज्ञात हैं, उनमें तीन स्तूप हैं और कई सारे मंदिर हैं। तो यह स्मारक जो है उन्नीस सौ नवासी के अंदर यूनेस्को द्वारा जो है विश्व धरोहर स्थल यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज जो है घोषित किया गया। तो ये जो है इसके पश्चिमी द्वार का चित्र है, जिस पे जो है मोटी तोंद वाले जो है कुछ मूर्तियां हैं जो इन खंभों को उठाए हुए दिखाई गई हैं और इस पे अलंकरण किया गया है। ये जो है द्वार काफ़ी अच्छी अवस्था में है। ये जो है द्वार में जैसा कि इस दूसरा इसका व्यू है, यह द्वार जो है पूर्वी द्वार है और purvi torandwar जो है ये सबसे अच्छी अवस्था में मिला है और इसके अंदर जो है यहाँ पर ये बोधि वृक्ष की पूजा का चित्र दिखाया गया है। इसके अलावा जो है शालभंजिका देवी, जिनका अभी हमने पहले जिक्र किया था, उसका भी इसी पे उत्कीर्ण किया गया है। तो शालभंजिका देवी भी इसमें दर्शाई गई हैं। तो और ये हाथियों का जो है इस पे दिखाया गया है। पूर्वी द्वार का ऊपर जो है हाथी दांत का काम किया गया है और हम इसको जो है हाथी दांत का काम करने वाले व्यापारियों के दान से बनाया गया है। तो इस मूर्ति से आप अच्छी तरह परिचित होंगे। ये हमारा भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। अशोक के चार शेर हैं जो इस राष्ट्रीय चिन्ह को जो है सरकारी कार्यों में, सरकारी कागज़ों के ऊपर आप हमेशा देख सकते हैं। तो ये जो है चिन्ह जो है वो भी इधर जो है दक्षिणी तोरण द्वार के ऊपर अंकित किया गया है। तो इसमें दोनों पिल, जो इसके पिलर हैं उनके ऊपर ये चिन्ह जो है दर्शाया गया है। ये जो है गेट अच्छी हालत में नहीं मिला था क्योंकि इसमें ये जो प्लेन वाले हिस्से दिखाई दे रहे हैं ये बाद में जोड़े गए हैं इसको रूप देने के लिए। यहाँ पर ये देखिए, ये अशोक के चिन्ह जो है चार शेरों वाले वो दिखाए गए हैं। तो उत्तरी द्वार जो है इसको ये जो है इस तरह प्रकार है कि इसमें जो है यहाँ पर जो है सींग का जैसे दिखाई दे रहा है, ये हाथी दांत के सींग जो हैं इस पे दिखाई दे रहे हैं। और ये जो है उत्तरी द्वार जो है इस पे हाथी दांत का काम जो है वो हुआ हुआ है। तो इस तरह से आप देख रहे होंगे कि इन द्वारों को जो है कितनी खूबसूरती से बनाया गया, इस पे जातक कथाएं लिखी गई, हमारे जो है बौद्ध संस्कृति को बुद्ध से जुड़ी हुई घटनाएं इसमें दिखाई गई। और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो है वेसंतरा वाली जो कथा, वेसंतरा जातक वाली कथा भी जो है इन पे अंकित की गई। तो इस तरह से जो है ये हमारे संस्कृति को जो है बढ़ावा देने वाले हैं। तो इनके खोज से जो है बौद्धों के, बौद्ध धर्म के बारे में काफ़ी नई जानकारी मिली। ये जो गोल आकृति दिखाई दे रही है यह अशोक का शिलालेख है जो टूटी हुई अवस्था में मिला था और इसके जो है बाद में इस शिलालेख को जो है जोड़ा गया है और इसके बचे हुए हिस्से जो हैं इसी परिसर में स्थित एक संग्रहालय है, म्यूज़ियम है, उसके अंदर रखे गए हैं। इसका इतना दुरुपयोग हुआ था कि इसके गोल आकार को जो है वहाँ के स्थानीय लोग गन्ने का रस निकालने के लिए इस्तेमाल करते थे, तो उसको टूट फूट गया, तो इसको बाद में चिपका कर जोड़ा गया ताकि हमारी धरोहर को जो है सुरक्षित रखा जा सके। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए जो है आप मेरे साथ जुड़े रहिए। आपके बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।